सो हेलो फ्रेंड, नमस्कार, आप सब कैसे हैं? I hope अच्छे से होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे, साथ में chart Reading जरूर कर रहे होंगे। हमारे चैनल में आप सबका दिल से स्वागत है। सो फाइनल का डिस्कस करेंगे हम Bank Nifty और निफ्टी के बारे में। आपको यहाँ पर Monday के दिन किस तरह से यहाँ पर कामकाज करना चाहिए, साथ में हम ये भी डिस्कस करेंगे कि हमने आज आपको क्या बोला था, किस तरह से मार्केट यहाँ पर कामकाज करेगी। मार्केट यहाँ पर आपके सामने लाइव चल रही है, यहाँ पर ऐसा नहीं नहीं कि मार्केट यहाँ पर रुकी हुई है, बिल्कुल नहीं, लाइव चल रही है मार्केट के अंदर, बिल्कुल लाइव चल रही है। यहाँ पर लाइव के दौरान मैं आपको यहाँ पर कुछ बताना चाहता हूँ, प्लीज़ ध्यान में रखिएगा। मैं आपको क्यों बार बार इसलिए बताता हूँ कि चार्ट चार्ट चार्ट, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं, किसी के मैसेज की जरूरत नहीं है। अगर आप सिर्फ यहाँ पर मेरी वीडियोस देखते हैं, अगर आप वीडियो के माध्यम से उसके लेवल्स को आप यहाँ पर ड्रा करते हैं ना, आप यकीन करिए आपको पूरे के पूरे लेवल आपको यहाँ पर मिलेंगे। यकीन करिए आपको किसी के सपोर्ट की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर आप चार्ट देख लीजिए, बस हो गया, समझ रहे हैं। तो प्लीज़ आप यहाँ पर देखिएगा मैं मैंने क्या बताया था यहाँ पर और क्या हमारे लेवल यहाँ पर मिले या नहीं मिले। देखिए हमने क्या डिस्कस किया था कल, सबसे पहले ये प्लीज़ सुनिएगा। अगर आप नहीं सुनते हैं तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, देखिए वो मर्जी आपकी है, लेकिन अगर आप ये नहीं प्रीवियस वीडियो नहीं देखेंगे, प्रीवियस अगर आप ये चार्ट का प्रेडिक्शन नहीं सीखेंगे, तो फिर नेक्स्ट आज क्या होगा आप कैसे जानेंगे, मतलब Monday को हम क्या का, किस तरह से कामकाज करेंगे आपको कैसे पता चलेगा। इसलिए आपको प्रीवियस चार्ट सीखना, प्रीवियस चार्ट देखना बहुत ज़रूरी होता है दोस्त, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा हमेशा। और मैं जो भी आपको लेवल्स देता हूँ इस मार्केट के अंदर का, वो टोटल का टोटल प्रीवियस चार्ट के मुताबिक ही आपको मैं यहाँ पर लेवल देने की कोशिश करता हूँ। और आपको पता है भली भांति कि यहाँ पर किस तरह से लेवल ने मेरे एक एक यहाँ पर जो भी टारगेट दिया था उसको यहाँ पर अचीव किया है, मानते हैं आप। मैं आपको पिछले कई दिनों से बोल रहा हूँ मार्केट में एसएल नीचे क्रिएट है हर जगह। बताइए ये जितने भी लेवल दिए हुए थे ना, ये जो लेवल आपके 49,000 का दिया था, इसके बाद 48,673 का दिया था, दिया था ना। ये लेवल क्यों दिया था मैंने, ये आपको ये लेवल क्यों दिया था आपको पता होगा ना, ये लेवल क्यों मेरे दिए गए थे। ये लेवल इसलिए दिए गए थे क्योंकि मैंने आपको यहाँ पर बताया था कि मार्केट में यहाँ पर भी एसएल क्रिएट है, यहाँ पर भी एसएल क्रिएट है, अभी नेक्स्ट एसएल आपका यहाँ पर क्रिएट है। और मार्केट कभी भी बिना स्टॉप लॉस के यहाँ पर काम नहीं करती, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए, ठीक है। लेवल क्या दिया था मैंने, ये आपको बताया था कि ये जो हमारा बॉक्स है इसके अंदर हम यहाँ पर ट्रेड नहीं करेंगे, हमारा नो ट्रेड जोन होगा, ये आपको बताया था। अच्छा, इसके बाद क्या बताया था, अगर मार्केट गैप ओपन होती है तो हम यहाँ पर वेट करेंगे, वेट करेंगे, लेकिन अगर किसी भी टाइम आपका इसके नीचे मार्केट आएगी, किसके नीचे आपका ये लेवल दिया था आपको, आपका 49,124। मैंने आपको ये बताया था कि वैसे तो मेरा यहाँ पर बाइंग लेवल यही वाला मेरा बन जाता है यहीं पर इसके इस बॉक्स के नीचे ही, लेकिन फिर भी चूंकि मार्केट ने यहाँ पर यहाँ से कल रिटर्न लिया था तो मेरा इसके नीचे बाइंग लेवल बनेगा। और मैं आपको ये क्लियर बताया था कि आपका 49,120 के नीचे हम यहाँ पर पुट बाई करेंगे, और जब हम पुट बाई करेंगे तो मेरा पहला लेवल आपका 49,000 को होगा, सेकंड लेवल आपका कहाँ तक जाएगी मार्केट, आपका 48,673 तक जाएगी।
एक एक रट के बताया था आपको, तीन बार बताया था। और ये क्यों जाएगी, क्यों जाएगी, इसका रीजन आपको बताया गया था कि हाँ जाएगी क्यों मार्केट नीचे। भली भांति आपको रीजन के साथ मैंने, इसलिए मैं हमेशा आपको रीजन बताता हूँ। मार्केट बिना भी किसी भी बिना एसएल किसी भी मार्केट में बिना किसी के स्टॉप लॉस लिए हुए मार्केट में मूवमेंट नहीं आता, आप यकीन करिए, समझ रहे हैं। ऊपर के लिए मैंने बताया था अगर गैप अप खुलेगी तो हम क्या करेंगे, तो मैंने बताया था गैप अप खुलेगी, अगर उसके ऊपर जाएगी तो हम यहाँ पर पहली कैंडल इतनी बड़ी गैप अप खुली, इसके बाद यहाँ पर रुक गई और फिर कंटिन्यू नीचे आएगी, हम क्या कर सकते हैं। हमारा यहाँ पर ऊपर की तरफ तो कोई ट्रेड बना ही नहीं, क्योंकि मैंने आपको यहाँ पर बताया था कि हम forty nine thousand three hundred five zero के ऊपर कॉल बाई करेंगे और हमारा टारगेट आपका forty nine thousand five hundred three zero होगा। मार्केट जहाँ से ओपन होती है forty nine thousand three hundred five zero में ओपन ही हुई मार्केट और वो कंटिन्यू जा करके forty nine thousand five hundred three zero तक चली गई। अब बताइए हम यहाँ पर क्या करेंगे, नहीं कर सकते ना ट्रेड भाई, फर्स्ट कैंडल में इतने फास्ट तो हम नहीं है। और जो किया होगा ट्रेड तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन हमको अगर कॉल का ट्रेड नहीं मिला तो भैया आप ये यकीन करिए हमको पुट का ट्रेड भली भांति यहाँ पर मिला और मार्केट ने यहाँ पर बहुत लोगों को बहुत अच्छा यहाँ पर रिवार्ड दिया है। बस सिर्फ और सिर्फ वो हमारा चार्ट यहाँ पर फॉलो करते हैं, वो हमारे यहाँ पर लेवल को फॉलो करते हैं, बाकी कुछ नहीं करते। ठीक है, प्लीज़ मैं आपसे यही बात बार बार बोलता हूँ कि अगर आप वीडियो नहीं देखते हैं ना तो प्लीज़ वीडियो यहाँ पर देखिए और लेवल बनाने की कोशिश करिए जो मैं लेवल देता हूँ, और वो लेवल का विथ लॉजिक समझिए कि ये लेवल आपको दिया क्यों गया है। समझ रहे हैं, आपको पैसा मिलेगा, मार्केट पैसा देती, मैं बोलता हूँ आपको एक दिन पैसा नहीं देगी, आपको एक दिन स्टॉप लॉस ले लेगी, दो दिन आपको पैसा नहीं देगी, दो दिन स्टॉप लॉस ले लेगी, लेकिन तीसरे दिन जब आपका पैसा देगी ना, आप यहाँ पर बने रहेंगे, क्योंकि आपको पता है कि इसके नीचे मार्केट गई है, तब यहाँ तक बहुत ज़्यादा क्या करेगी, रिट्रेसमेंट लेने आएगी, इसके बाद दोबारा यहाँ से मार्केट गिरेगी, क्योंकि आपको लेवल यहाँ पर पता थे। ठीक है, ये बताया था ना आपको। चलिए अब यहाँ पर देखिए, मैं निफ्टी का भी आपको यहाँ पर बताता हूँ, इसके बाद मैं बताऊंगा आपको कि यहाँ पर आपको मंडे को किस तरह से ट्रेड करना चाहिए, अभी आपकी मार्केट यहाँ पर क्या करने वाली है। अगर आप ये देखें तो ये भी मैं बताऊंगा। देखो सबसे पहले मार्केट के यहाँ पर लॉजिक समझो, यहाँ पर क्या कर रही है मार्केट। अब देखो मार्केट में हम लोगों का क्या होता है, जो एक रिटेल ट्रेडर होता है या एक न्यू ट्रेडर होता है, वो क्या करता है मार्केट में, उसको ये लगता है यार मार्केट ने तो आज लगभग लगभग हज़ार पॉइंट की गिरावट दे दी, अब क्या करें। यहाँ पर भी किसी ने कुछ बाई किया होगा, मार्केट यहाँ तक गया, ठीक है, उसको टारगेट यहाँ पर दिया, फिर मार्केट यहाँ से गिरी और उसको स्टॉप लॉस ली। अब यहाँ पर मार्केट क्या कर रही, नखड़ा कर रही, नखरा कर रही ना। अब यहाँ पर क्या कर रही, कभी ऊपर जा रही, कभी नीचे जा रही, कभी ऊपर जा रही, कभी नीचे जा रही। ये जो ऑपरेटर है ना, यहाँ पर अपना ये अपनी पोजीशन को फिलअप कर रहे हैं। यहाँ पर देखिए एक चीज़ यहाँ पर बताता हूँ आपको, यहाँ से मार्केट ने गिरावट दिया है ना, ये जो यहाँ पर जितने कॉल बाई करके गए थे, जितने लोग यहाँ पर कॉल बाई किए थे, थोड़ा सा मार्केट को ऊपर ले जाने में सक्षम हुए। ठीक है, यहाँ पर कॉल बायर हावी हुए। इसके बाद क्या हुआ, मार्केट में यहाँ से क्या किया, यहाँ से दोबारा इन्होंने क्या किया, स्टॉप लॉस लेने के लिए मार्केट को यहाँ से गिराया और फर्स्ट क्लास इन जितने भी बेचारों ने यहाँ पर कॉल बाई किया था उनका यहाँ पर एसएल लिया। एसएल लेने के बाद मार्केट को यहाँ पर इन्होंने फिर वापस को रोक दिया। अब क्या करेंगे ये लोग, मार्केट को इस जगह इस जगह ऐसे घुमाते रहेंगे, घुमाते रहेंगे, यहाँ पर पूरा का पूरा प्रीमियम डीके करेंगे। क्योंकि आपने देखा होगा कि आपका विक्स जो था अब यहाँ पर तेरह, तेरह परसेंट तक गया था। ठीक है, अब तेरह परसेंट जाने के बाद विक्स क्या हुआ, वहाँ से दो परसेंट लगभग डाउन हो चुका है। आपका जो प्रीमियम था ना, प्रीमियम वो आपका यहाँ पर लगभग लगभग डाउन होना शुरू हो चुका है और मार्केट क्लोज होते होते बहुत सारा आपका प्रीमियम यहाँ पर डाउन हो जाएगा। चूंकि ऑपरेटर को क्या मिलता है यहाँ पर, राइटर को क्या मिलता है, प्रीमियम मिलता है, उसको प्रीमियम खाने से मतलब है। ये लोग अभी क्या करेंगे, यहाँ पर सबको क्या करेंगे, यहाँ पर किसी को कॉल में बैठाएंगे, किसी को पुट में बैठाएंगे, समझ रहे हैं। हो सकता है मार्केट में ये लोग क्या करें, यहाँ से इस तरह से कुछ ये जो पैटर्न बन रहा है ना आपका, एक बार मार्केट को थोड़ा नीचे लाएं, इसके बाद यहाँ पर क्या होगा, जैसे नीचे लाएंगे तो यहाँ पर दोबारा यहाँ पर सब लोग हीरो जीरो करेंगे उसमें सेंसेक्स में, और इसमें भी पुट बाय करेंगे, दोबारा पुट बाय करेंगे, और ये लोग क्या करेंगे, इस मार्केट को वापस यहाँ से ले जा करके यहाँ पर रोकेंगे, इसके बाद फर्दर इस जगह तक मार्केट को ले जाएंगे। ये इनका पूरा इस तरह से गेम प्लान होता है। आपको यहाँ पर बच के काम करना चाहिए, समझ रहे। ये मैं आपको लाइव मार्केट के अंदर यहाँ पर बता रहा हूँ, प्लीज़ इसी तरह से इसमें कुछ होगा अभी आप देखेंगे तो ठीक है। चलिए निफ्टी का भी देख लेते हैं। निफ्टी में यहाँ पर आपको किस तरह से कामकाज यहाँ पर करना चाहिए और निफ्टी में हमने क्या डिस्कशन किया था वो भी हम यहाँ पर देखते हैं। देखिए आपको दोस्त एक एक लेवल यहाँ पर दिया हुआ है, आप ये देख लीजिए मार्केट में क्या हुआ है, क्या लेवल दिया था आपको बताइए। निफ्टी में भी क्या लेवल आपको दिए हुए थे, ये रेंज हमारा बनाया हुआ था ना, ये वाला, ये जो आपको काला वाला रेंज दिख रहा है, ये रेंज हमने बना, बताया था आपको। ये रेंज में हमने क्या बताया था, हमारा नो ट्रेडिंग जोन होगा। ये ट्रेंड लाइन हमने बताया था आपको, ये ट्रेंड लाइन के नीचे अगर ये आपकी मार्केट आ जाएगी हम यहाँ पर बेरिश हो जाएंगे। जब तक इस ट्रेंड लाइन के ऊपर रहेगी मार्केट हम बुलिश रहेंगे। हमने गैप अप के केस में आपको बात किया था, अगर गैप अप खुलेगी यहाँ पर हम कॉल बाई करेंगे, लेकिन हुआ बहुत बड़ा गैप अप खुला, गैप अप के बाद यहाँ पर कॉल किसी ने मौका ही नहीं दिया, ठीक है, वहाँ से मार्केट कंटिन्यू आती है। चलिए ठीक है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक आपने कोई ट्रेड नहीं किया, इसलिए मैं आपको बोलता हूँ मार्केट अगर हमारे रेंज में आएगी तो हम ट्रेड करेंगे, अदरवाइज हम ट्रेड नहीं करेंगे। अब आप बताइए, ये बताइए, यहाँ पर खुद देखिए, हमने अगर यहाँ से लेकर के यहाँ तक हमने ट्रेड नहीं किया तो क्या हमारा कुछ हो गया? नहीं हुआ ना, कुछ नहीं हुआ। लेकिन चूंकि हम लोगों ने डिस्कस क्या किया था कि अगर मार्केट किसी भी टाइम ये ट्वेंटी टू थाउजेंड आपका फाइव हंड्रेड सिक्स जीरो के नीचे आएगी, हमारा पहले स्कैल्पिंग कहाँ तक का होगा, कहाँ तक की स्कैल्पिंग आपको बताया था, तीस पॉइंट की स्कैल्पिंग आपको मैंने बताया था, पहली स्कैल्पिंग ये वाला, ये जो आपका एरिया है ना, ये वाला, यहाँ तक की पहली स्कैल्पिंग आपको बताया था। उसके बाद हमने क्या बताया था, यहाँ पर आप बुक कर लोगे अपनी पोजीशन को, मार्केट फिर वहाँ पर जाएगी, इसके बाद हम देखेंगे यहाँ से क्या एक्टिविटी कर रही है, इसके बाद हम यहाँ पर दूसरी, दूसरी पोजीशन अपनी क्रिएट करेंगे। जब ये हम दूसरी पोजीशन यहाँ पर क्रिएट करेंगे तो हमारा टारगेट आपको मैंने क्या बोला था, प्लीज़ एक बार वीडियो जरूर देखना, मैं रिक्वेस्ट करता हूँ आपसे, रिक्वेस्ट करता हूँ एक बार वीडियो देखना। मैंने क्या बताया था आपको, अगर इस बार इस, इसके नीचे आया और इसके नीचे जाएगा वापस तो आपका पहला टारगेट आपको मिलेगा ट्वेंटी टू थाउजेंड फोर हंड्रेड और ट्वेल्व का पहला टारगेट बताया था, और नेक्स्ट टारगेट आपको यहाँ तक के बताया था ये वाला twenty two thousand three hundred thirty seven का। शायद ये डिस्कस किया था या नहीं किया था, बट ये आपको मैंने बना करके दिया था इस तरह से, आपको लाइनें मैंने पूरी बना करके दिया था, तो यहाँ तक मार्केट आपकी आएगी। अब देख लीजिए आप, आपके सामने है सब कुछ, सब कुछ आपके सामने है, यहाँ पर कोई छुपाना है जैसे कुछ है नहीं, मार्केट लाइव यहाँ पर चल रही है, मैं यहाँ पर आपसे कुछ छुपा नहीं रहा हूँ कि नहीं नहीं यहाँ पर मैं कुछ छुपा रहा हूँ। अब बहुत से लोग बोलेंगे सर आप क्या ट्रेड करना चाहिए, देखिए लाइव मार्केट के अंदर बता रहा हूँ आज क्या होगा वो मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। अभी क्या टाइम हो रहा है यहाँ पर आपका दो बज के तीस मिनट हो रहे हैं। अब आप लोग बोलेंगे बोला अब क्या होगा सर, तो देखिए सिंपल बात आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ। यहाँ पर ये देख लीजिए आपका सबसे बड़ा रेजिस्टेंस यहाँ पर कहाँ पर क्रिएट है वो पहले समझिएगा। आपका रेजिस्टेंस यहाँ पर क्रिएट है ये वाला, मतलब twenty two thousand four hundred four zero में आपका आज का रेजिस्टेंस है आज का। जब तक इसके ऊपर नहीं जाएगी हम यहाँ पर कॉल बाई नहीं करेंगे, नहीं करेंगे हम कॉल बाई। भाई हम यहाँ पर बैठना जानते हैं, क्योंकि ये लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पर जानबूझ के आपको फंसा रहे हैं काल की तरफ।
और अगर आपने बना बिना ब्रेकआउट के यहाँ पर कॉल ले लिया तो आपको यहाँ से मार्केट में गिरा दिया जाएगा और यहाँ पर आपको नुकसान कर दिया जाएगा। तो देखिए सिंपल बात है, कभी भी कोई आप यहाँ पर ट्रेड करते हैं ना, अगर यहाँ पर लाइव ट्रेड आपका चल रहा है, मान लीजिए यहाँ पर आपको क्या करना चाहिए, देखिए यहाँ पर सबसे पहले आप मार्क आउट करिए, क्योंकि मार्केट में यहाँ से क्या आया था, यहाँ से आप बोलेंगे बोला सर यहाँ से गिरावट आई थी, गिरावट क्यों आई थी भाई? अरे गिरावट ये इसलिए आई थी क्योंकि यहाँ पर जितने कॉल बाई किए थे ना उनका यहाँ पर स्टॉप लॉस लिया गया, उनका यहाँ पर स्टॉप लॉस लिया गया। स्टॉप लॉस लेने के बाद यहाँ पर मार्केट को फिर कंसोलिडेशन किया गया, फिर मार्केट में गिरावट आई। ये जितने भी गिरावट आ रही ना बार बार, वो सिर्फ इसलिए आ रही है कि हमारे रिटेल ट्रेडर और न्यू ट्रेडर का स्टॉप लॉस यहाँ पर लिए जा रहे हैं, बाकी यहाँ पर कुछ नहीं है। क्योंकि हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग यहाँ पर क्या सोच रहे हैं, भाई मार्केट ने बहुत ज़्यादा गिरावट दे दी है, अब मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगी, अब मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगी, अब मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगी। अब हम लोग बार बार यहाँ पर कॉल बाई कर रहे हैं, कॉल बाई कर रहे हैं, कॉल बाई कर रहे हैं। मार्केट में क्या है, जब हम यहाँ पर कॉल बाई करते हैं तो मार्केट यहाँ थोड़ी देर के लिए रुक जाती है, थोड़ी देर के लिए यहाँ पर रुक जाती है, और इसके बाद क्या होती है, हमारा यहाँ पर एसएल हीट कर दिया जाता है यहाँ पर गिरा करके मार्केट को, ठीक है। फिर यहाँ पर वही कहानी चल रही, अब यहाँ पर सब रुके हुए हैं, यहाँ पर कॉल बाई कर रहे हैं, कॉल बाई कर रहे होंगे, कॉल बाई कर रहे होंगे, मार्केट कंसोलिडेशन कर रही, आपका यहाँ पर क्या होगा, प्रीमियम का रेट बढ़ेगा ही नहीं, क्योंकि विक्स आपका डाउन हो रहा है। विक्स आपका यहाँ से भैया तीन परसेंट डाउन हो चुका है, ठीक है, आप चेक कर लो। मैं यहाँ पर अभी मैं निफ्टी आपका चार्ट देख रहा हूँ, मेरे सामने चार्ट लगा हुआ है, मैं उस, उसमें देख करके आपको बता रहा हूँ कि जो आपका विक्स है ना वो तीन परसेंट यहाँ पर डाउन हो चुका है। मार्केट यहाँ पर रुकी हुई है ना, यहाँ पर जो रुकी हुई है आपका प्रीमियम यहाँ पर गल रहे हैं, आपका प्रीमियम यहाँ पर बढ़ ही नहीं रहे होंगे। समझ रहे हो लॉजिक, लॉजिक मार्केट के समझ रहे हो। अब ये क्या करेंगे यहाँ से देखिए, फिर यहाँ पर वही गेम खेल रहे हैं ये लोग, ये गंदा गेम वहीं पर फिर खेल रहे हैं। अब दोबारा देखिए, अब हमारा कोई लोग बोलेंगे सर पुट का बाई करना चाहिए। देखिए मेरे दोस्त, कभी भी ना, अब अगर आपको कोई पुट बाई करना भी है, आप इसके नीचे ब्रेकआउट ब्रेकडाउन में ट्रेड करिए ना, यहाँ पर ब्रेकडाउन में इसको नाचने दीजिए, जितना मर्जी इसके नाचने दीजिए, कोई आपको यहाँ पर पुट बाई नहीं करना है। जैसे इसके नीचे जाए आपका twenty two thousand three hundred six zero के नीचे, आप यहाँ पर पुट बाई करिए, आपको यहाँ पर तीस पॉइंट का टारगेट यहाँ पर दोबारा मिल जाएगा। कॉल आपको कब बाई करना है, देखिए आपको twenty two thousand four hundred four zero के ऊपर जाए, आप यहाँ पर कॉल बाई करिए। और जब आप कॉल बाई करेंगे तो यहाँ पर जो होशियार लोग यहाँ पर सेलिंग किए ना ऑप्शन, ये देखिए, अरे सुनो, जो यहाँ पर सेल करके गए हैं ना, सेल करके गए ना, तो मार्केट जैसे इसके ऊपर जाएगी ना, इसके ऊपर जाएगी तो इनकी थरथराने लगेगी, इनकी हाथ कांपना इनका भी शुरू कर देगा। और जब इनका हाथ कांपना शुरू कर देगा तो मार्केट फर्दर यहाँ तक जाएगी और इनका एसएल लेगी, फिर तब फिर मार्केट में आएगी क्या, शॉर्ट कवरिंग। ये होती है शॉर्ट कवरिंग, इस तरह से काम होता है मार्केट में। तो आपको मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि कभी भी आपको मार्केट में रेंज में ट्रेड नहीं करना है। रेंज में अगर आप फंस गए ना तो आपको, आपको यही काम होना चाहिए कि मैं यहाँ से किसी तरह से एग्जिट हो जाऊँ, ठीक है। अगर आप रेंज में फंस गए तो आपका सबसे पहला काम ये होना चाहिए कि मैं यहाँ से एग्जिट करूँ और बड़ा लॉस ना लेते हुए एग्जिट करूँ। छोटा लॉस होगा चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि आपको यहाँ पर ट्रेड नहीं मिलेगा तो दूसरा ट्रेड मिल जाएगा, इसके ब्रेकआउट पर ट्रेड मिल जाएगा। मैं दोबारा आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ, अगर मार्केट इसका यहाँ पर twenty two thousand four hundred four zero को twenty two thousand four hundred four zero के ऊपर ब्रेकआउट किया तो हो सकता है मे बी कि यहाँ तक का आपका टारगेट अभी के अभी दे देगा, जो कि लगभग आपका हंड्रेड पॉइंट का टारगेट यहाँ पर आ रहा है ऊपर की तरफ। समझ रहे हैं, ये लाइव मार्केट में मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, क्लियर है। चलिए बाकी तो बड़े भैया आप यहाँ पर देख लो, अभी जो लेटेस्ट टाइम चल रहा है, अभी आपका टाइम चल रहा है तीन बज के इक्कीस मिनट में। हमने आपको क्या बताया था, हम देखिए ब्रेकआउट के ट्रेडर हैं, हम ब्रेकआउट में ट्रेड करेंगे चाहे जो भी हो जाए। मैंने आपको यहाँ पर बताया था जब ये ट्वेंटी टू थाउजेंड फोर्टी के अराउंड में आपकी निफ्टी चल रही थी, हमने बताया था कि हमारी अगर ग्रीन कैंडल इसके ऊपर कहीं क्लोजिंग हो गई तो हम यहाँ से कॉल बाई के लिए जाएंगे और हमारा टारगेट लगभग लगभग आपका बाईस हज़ार पाँच सौ और आपका बाईस हज़ार पाँच सौ थर्टी सिक्स तक का होगा यहाँ से। क्यों बता, बत-, बताया था ये आपको पता चल गया ना, लाइव मार्केट के अंदर मैं क्यों बताया था आपको ये पता चला क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्या था, सिंपल वो दिख रहा था कि यहाँ से जो इन्होंने क्या किया था, इस जगह से जो यहाँ बेचारे काल जो यहाँ से लेकर के गए थे, इन्होंने थोड़ा सा तो कॉल बाई किया, लेकिन इनका स्टॉप लॉस यहाँ से जानबूझ के हिट किया गया था। तो ये जो यहाँ पर सेलर एक्टिव हुए थे ना, ये यहाँ पर जानबूझ के मार्केट को गिराए थे। यहाँ पर मार्केट को गिराने कोई रीजन नहीं था। तो मार्केट को जब यहाँ से गिरा दिया, सबका इन कॉल वायर के यहाँ पर एसएल हिट हुआ, इसके बाद थोड़ा सा और गिरा दिया गया, यहाँ से फिर मार्केट को ऊपर ले जाया गया। देखिए सब रणनीति इनकी है, ऑपरेटर की, राइटर की। हम यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ उनके साथ चल करके पैसा कमा सकते हैं। बाकी अगर आप चाहेंगे कि नहीं नहीं यहाँ मैं उनसे अलग चला जाऊँ फिर पैसा कमा लूँ, नहीं कमा पाएंगे आप पैसा, यकीन रखिए, ठीक है। तो इसलिए कभी भी आपको यहाँ पर ब्रेकआउट में ही आपको ट्रेड करना चाहिए, आपको बिना ब्रेकआउट के ट्रेड नहीं करना चाहिए। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि अगर इसके ऊपर जाएगी तो हम यहाँ पर कॉल बाई करेंगे, अगर इसके नीचे जाएगी तो हम दोबारा यहाँ पर पुट बाई करेंगे, ये हमने आपको यहाँ पर बताया था। अब देखिए वही हुआ। अब यहाँ पर हमने अपने ग्रुप में भी बता दिया था, मतलब हमने अपने ग्रुप में ये बताया था कि अगर आपकी बाईस हज़ार चार सौ पचास को तीन बजे, ये भी मैंने आपको ग्रुप में बताया था, तीन बजे अगर ये ब्रेकआउट करेगा तो ये लगभग लगभग आपका बाईस हज़ार पाँच सौ तक जाएगा, मतलब पचास पॉइंट का मूवमेंट आपको ये देगा तीन। और वो आप देख लीजिए यहाँ से लेकर के यहाँ तक का मूवमेंट आप यहाँ पर देख सकते हैं, लगभग पचास पॉइंट का मूवमेंट है। देखिए मार्केट है, आपको ये चार्ट सीखना पड़ेगा यहाँ पर, ऐसे आपको यहाँ पर पैसा नहीं मिलता, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए कल का जो ट्रेड हमने आपको, हम आपको बता रहे थे मंडे का आप ट्रेड किस तरह से करेंगे। मंडे में भी यह ट्रेड लॉजिकली यही हो रहा है जैसा मैंने आपको बताया। हम यहाँ पर कोई भी कॉल की पोजीशन आपकी बाई करेंगे कहाँ पर, twenty two thousand, twenty two thousand five hundred thirty six के ऊपर ही हम यहाँ पर कोई कॉल की पोजीशन यहाँ पर बाई करेंगे। हम पुट अप कब बाई करेंगे, जब इसके नीचे, किसके नीचे। अब यहाँ पर बोलेंगे, बोलो सर ये तो बहुत बड़ा रेंज हो गया, थोड़ा सा रेंज दोस्त बड़ा है, लेकिन क्या करोगे अगर आप इस रेंज में ट्रेड करोगे तो आपका क्या हो जाएगा, दो दिन आपका ऑलरेडी यहाँ पर आपका छुट्टी हो जाएगी, टाइम डी के आपका हो जाएगा। हाँ, आप यहाँ पर एक चीज़ कर सकते हैं कि अगर मार्केट मान लीजिए कि यहाँ पर खुले, आपके टॉप में खुले, मान लीजिए इधर कहीं खुलती है मार्केट ये एरिया में, ठीक है, ये एरिया में आपकी मार्केट खुलती है, मान लीजिए यहाँ से लेकर के इधर से, ये एरिया से लेकर के इसके बीच में अगर खुलती है, ठीक है। अब अगर इसके बीच में यहाँ पर मार्केट खुलती है आपकी निफ्टी, तो इसके नीचे, किसके नीचे आप twenty two thousand four hundred four zero के नीचे आप यहाँ पर एक बार यहाँ पर एक स्कल्पिंग कर सकते हैं पुट की, और आपका टारगेट इसके नीचे यहाँ तक का रहेगा, लगभग लगभग कितना आपका पचास से साठ पॉइंट का आपका नीचे का टारगेट पहला रहेगा, ठीक है। अब पुट एक्स्ट्रा पुट आप सबसे पहले यहाँ पर बुक कर लेंगे अपने पुट वाली आर्डर को। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर आप पुट दोबारा इसके नीचे बाई करेंगे, तो फिर अगर आप इसके नीचे बाई करते हैं, किसके नीचे, ये आपका जो लेवल आ रहा था ये वाला, इसके नीचे फिर आप बाई करते हैं तो ये लेवल आपका नेक्स्ट लेवल होगा, जो कि मैंने आपको बताया होता फिबोनाची के माध्यम से आपका जीरो पॉइंट फाइव जीरो का लेवल नीचे का यहाँ तक। अब अगर इसके नीचे फिर मार्केट गई दोस्त, तो फिर आपको एक और लंबी गिरावट यहाँ पर मिलेगी, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। चूंकि फिबोनाची में आपका जीरो पॉइंट फाइव जीरो का लेवल कौन सा है, यही वाला है, ठीक है। ये हो गया आपका निफ्टी का। इसके ऊपर आपको बता दिया हूँ, अगर ये इसके ऊपर जाएगा आपका twenty two thousand five hundred thirty six के ऊपर, ठीक है, इसके ऊपर अगर जाएगा यहाँ पर तो हम यहाँ पर एक कॉल की ट्राई करेंगे, कॉल की भी ट्राई करेंगे। इसके ऊपर अगर जाएगा तो आपका टारगेट यहाँ तक का पहला मिलेगा, मतलब twenty two thousand six hundred five zero का आपका पहला टारगेट होगा। इसके बाद आपका ऊपर का टारगेट अगर मार्केट और फर्दर ऊपर जाएगी तो यहाँ पर आपका ये जो आपका लेवल है कौन सा, twenty two thousand seven hundred तक, ठीक है। ऊपर का लेवल यहाँ पर पता चल गया आपको। पहला लेवल अगर आपको twenty two thousand five hundred thirty six के ऊपर आपकी निफ्टी जाती है तो पहला लेवल आपका twenty two thousand six hundred five zero का आपका पहला लेवल होगा। इसके बाद twenty two thousand seven hundred का आपका दूसरा लेवल होगा ऊपर की तरफ, समझ गए। ये निफ्टी में आपका इस तरह से ट्रेड करना है। गैप अप गैप डाउन के भी केस में आपका वही होगा दोस्त, क्योंकि मार्केट आपकी यहाँ पर रेंज में बिल्कुल इस जगह आपकी क्लोजिंग देने की कोशिश कर रही है। इसके ऊपर गैप ओपन होगी, हम इसके ऊपर कॉल बाई करेंगे। अगर गैप डाउन इसके नीचे हो गई, इसके नीचे कहीं गैप डाउन हो गई, मतलब आपकी twenty two thousand four hundred के नीचे हो गई, तब भी हम यहाँ तभी हम पुट बाई करेंगे। लेकिन पहला हमारा टारगेट यहाँ तक का बुक हो जाएगा, उसके बाद हम नीचे यहाँ पर ट्रेड करेंगे। हमारा बीच वाला ये जो एरिया है ना, ये वाला, ये हमारा नो ट्रेडिंग जोन होगा, ध्यान में रखिएगा कौन सा, ये वाला और ये वाला एरिया हमारा अब ये नो ट्रेडिंग जोन यहाँ पर निफ्टी में बन चुका है, ठीक है। आपको मैंने लाइव मार्केट में बता दिया, लाइव मार्केट से पहले बता दिया, लाइव क्लोजिंग होते टाइम भी बता दिया है। अब आपको यहाँ पर कोई यहाँ पर शक नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये होगा आपका निफ्टी का। चलिए Bank Nifty में भी देख लेते हैं। आपको Bank Nifty में यहाँ पर क्या दिख रहा है, यहाँ पर देखिए Bank Nifty में मैंने आपको बताया था, मैंने यहाँ पर क्या बताया था, अगर आपका इसका ब्रेकआउट करेगा तो यहाँ पर हम कॉल बाई कर सकते हैं। इसका ब्रेकआउट बताया था आपको, देखो इसका ब्रेकआउट बताया था हमने आपको अभी अभी लेटेस्ट टाइम में जब हम लाइव थे तो हमने बताया था आपको कि यहाँ पर मार्केट में गिराया गया, यहाँ से चूंकि मार्केट को ऊपर जाना है, यहाँ से अभी आप सबको यहाँ पर फंसा रहा है, बायर को फंसा रहा है, पुट बायर को फंसा रहा है, कॉल बायर को फंसा रहा है, और मार्केट अगर इसके ऊपर ब्रेकआउट करेगा आपका इसके ऊपर, तो हम यहाँ पर एक कॉल की पोजीशन यहाँ पर देख सकते हैं। आपका टारगेट पहला फोर्टी नाइन थाउजेंड तक का होना चाहिए, ठीक है। ये लाइन हमारी जो खींची हुई थी आप देख लीजिए, फोर्टी नाइन थाउजेंड तक की मार्केट वहाँ तक गई। हाँ, ये बात और है कि आपका प्रीमियम नहीं बढ़ा। चलिए ये भी बोल देता हूँ, आपका प्रीमियम नहीं बढ़ा, चूंकि मैं यहाँ पर कब से आपको चिल्ला के बता रहा हूँ कि भैया आपका विक्स यहाँ से डाउन हो रहा है, विक्स आपका लगभग लगभग तीन परसेंट आपका डाउन हो चुका है, आपका प्रीमियम नहीं बढ़ेगा। भले मार्केट आपकी इतनी तेज़ी से ऊपर गई, लेकिन उतना तेज़ी से आपका प्रीमियम नहीं बढ़ा जितना प्रीमियम यहाँ पर बढ़ना चाहिए था, समझ रहे हैं। ये सब किसका खिलवाड़ है, विक्स का खिलवाड़ है और कुछ नहीं। चलिए अब यहाँ पर देखिए आपको मंडे के दिन यहाँ पर किस तरह से ट्रेड करना चाहिए आपको Bank Nifty में। फोर्टी नाइन थाउजेंड आपका ये ऊपर का लेवल हो चुका है, तो आप देख ही रहे हैं फोर्टी नाइन थाउजेंड आप देख रहे हैं ना यहाँ पर, ये वाला, ये वाला आपका रेजिस्टेंस आप काम करेगा, 49,000 के ऊपर ही हम यहाँ पर कोई कॉल की बाई करेंगे, ठीक है। अब हमारा टारगेट होगा पहला 49,250 का हमारा पहला टारगेट होगा ऊपर की तरफ। इसके बाद नेक्स्ट टारगेट हमारा होगा आपका forty nine thousand, forty nine thousand आपका थ्री हंड्रेड फाइव जीरो का, ये हमारा ऊपर का लेवल होगा, ऊपर वाले लेवल। नीचे के लेवल, यहाँ पर नीचे के लेवल की मैं बात करूँ तो इसके नीचे ये जो आपका यहाँ पर कैंडल दिख रहा है ना, ये बिक वाली, यहाँ भी लाइव मार्केट चल रही है दोस्त, ये बिक, यहाँ पर ये बिक की कैंडल मैं बात कर रहा हूँ। अगर इसके नीचे आई मार्केट यहाँ पर, ठीक है, रेंज में खुलती इसके, इसके नीचे आती है, आपका ये एरिया आ रहा है forty eight thousand eight hundred का, ठीक है। अगर इसके नीचे आती है हम एक पुट की ट्राई करेंगे, आपका यहाँ पर लगभग 150 पॉइंट का नीचे पहला टारगेट मिलेगा। अगर ये आपका वापस forty eight thousand six hundred seventy के नीचे गया तो फिर आपका नेक्स्ट टारगेट आपका आ रहा है forty eight thousand three hundred का। ध्यान में रखिएगा, दोबारा बोल रहा हूँ, अगर इसके नीचे इस बार गया तो आपको forty eight thousand three hundred का लेवल आपको मार्केट में देखने को मिलेगा bank nifty में, ठीक है। अब क्यों मिलेगा, अगर आप बोलेंगे, बोलो सर नीचे के लेवल क्यों मिलेगा 300 का, तो दोस्त एक चीज़ बताता हूँ आपको, पहले भी बताया था और आपको आज भी बता रहा हूँ। अभी भी आप यहाँ पर नज़र मार सकते हैं, पहला यहाँ पर बाइंग एक्टिविटी जो हुई थी इस जगह देख रहे हैं आप, और ये सेकंड बाइंग एक्टिविटी हुई थी, मतलब आपका ये फोर्टी, ये वाला 48,000 इधर का ये दोनों लेवल अभी आपके खाली हैं। ये लेवल आपके कब मिलेंगे, जब इस लेवल का कल अगर ब्रेकडाउन करता है तो, कल अगर ब्रेकडाउन करता है तो ध्यान में रखिएगा, कल अगर इसको ब्रेकडाउन करेगा आपको ये लेवल पहला मिलेगा, इसके बाद आपको सेकंड लेवल आपको ये मिलेगा। यहाँ तक आपकी bank nifty आने की उम्मीद है। इसके बाद फिर देखेंगे क्या होगा, ऊपर की तरफ bank nifty मूवमेंट करेगा या नीचे की तरफ मूवमेंट करेगा। फिलहाल के लिए यहाँ तक के हमारे लेवल अभी आप यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, समझ रहे हैं। बाकी यहाँ पर देखिए, कोई अगर आप ट्रेंड लाइन बनाना चाहते हैं तो ट्रेंड लाइन भी आप बना सकते हैं। हालांकि मेरा यहाँ पर फिलहाल ऐसा कोई ट्रेंड लाइन यहाँ पर बनने की उम्मीद नहीं है। हाँ, छोटी मोटी यहाँ पर ट्रेंड लाइन बन रही है तो छोटी मोटी ट्रेंड लाइन से आप चाहें तो इसको बना सकते हैं। इस तरह से यहाँ पर इसको आप ड्रा कर लीजिएगा, इस तरह से ये लीजिए, यहाँ पर हमने छोटी सी ट्रेंड लाइन इसको ड्रा कर दिया। यहाँ पर आप चाहें तो बना सकते हैं। देखिए ट्रेंड लाइन आपको बनाना सीखना चाहिए, हालांकि यहाँ पर कोई इतना लॉजिकली यहाँ पर ट्रेंड लाइन नहीं है, चूँकि मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि अगर ये forty eight thousand eight hundred के नीचे जाएगा, इसके नीचे सॉरी ये वाला जो बीक है ना ये बताया था, इसके नीचे जाएगा तो हम यहाँ पर पुट बाई करेंगे और वहाँ पर मार्केट ने क्लोजिंग दे दिया। मतलब ये है कि आपको ये और ये, ये दोनों रेंज है, ये रेंज हमारा नो ट्रेड जोन होगा, इसके ऊपर जाएगी हम कॉल बाई करेंगे, इसके नीचे जाएगी हम पुट बाई करेंगे। गैप डाउन, अगर इसके नीचे गैप डाउन खुल जाती है मार्केट आपके forty eight thousand eight hundred के नीचे अगर मार्केट गैप डाउन खुल जाती है, पहला टारगेट हमारा यहाँ तक का होगा। इसके बाद हम डिसाइड करेंगे मार्केट इसके नीचे जाएगी तो हम दोबारा पुट बाई करेंगे, अदरवाइज यहाँ पर अगर मार्केट सपोर्ट लेती है, सपोर्ट लेकर के वापस जाती है तो हम यहाँ पर दोबारा कॉल बाई के लिए भी इच्छुक रहेंगे। समझिए, ध्यान में रखिएगा, हो सकता है कल मार्केट आपके यहाँ पर गैप डाउन ओपनिंग दे दे, गैप डाउन ओपनिंग देने के बाद ये मार्केट फिर फर्दर कल ऊपर चली जाए, क्योंकि यहाँ पर सबको पुट में बैठा दिया मार्केट ने, वापस जा सकती है आपकी मार्केट कल गैप डाउन ओपनिंग होने के बाद। ये हो गया गैप डाउन के केस में। गैप अप के केस में देखिए, अगर मान लीजिए मार्केट जहाँ से क्लोजिंग दिया है, मार्केट ने क्लोजिंग इधर दिया, गैप अप अगर मान लीजिए आपकी फोर्टी नाइन थाउजेंड के ऊपर ओपनिंग होती है, बहुत बढ़िया बात है, मैं अच्छा खुश हूँ, फोर्टी नाइन थाउजेंड के ऊपर ओपनिंग होगी, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर देखेंगे अगर इसके ऊपर सस्टेन करेगी, हम यहाँ पर कॉल बाई करने की कोशिश करेंगे और हमारा टारगेट मैंने आपको बता दिया forty nine thousand two hundred five zero का हमारा पहला टारगेट होगा। उसके बाद फर्दर टारगेट हम देखेंगे, अगर forty nine thousand two hundred five zero के ऊपर जाएगी, मतलब ये हमारा जो ये एरिया है इसके ऊपर जाएगी, तो फिर हम दोबारा यहाँ पर कॉल की पोजीशन मतलब बनाएंगे और हम आपको ग्रुप में अपडेट करेंगे, ठीक है। तो प्लीज़ आप इसी तरह से ट्रेड करिएगा। देखिए मैंने आपको टोटल का टोटल लाइव ट्रेड आपको यहाँ पर लाइव मार्केट के अंदर बता दिया है। देखिए बोलता हूँ आप अपना कैपिटल को बचाइए, सबसे बड़ी बात है। देखिए कि अगर आप हमारे लेवल को ध्यान दिए होंगे, जो मैं आपको प्रीवियस कई दिनों से बता रहा हूँ, उस लेवल को अगर आप ध्यान दिए होंगे तो मार्केट में आपने आज अच्छा पैसा कमाया होगा और बहुत से लोगों ने आज अच्छा पैसा यहाँ पर जनरेट किया है, ठीक है। तो इसी के साथ मैं अपने वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। आशा करता हूँ आपको यहाँ पर कुछ समझ में आया होगा। समझ में आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, साथ में कमेंट जरूर करिएगा। Okay, bye bye and enjoy करिए। बाकी कोई अपडेट होता है मैं आपको यहाँ पर वीडियो के माध्यम से आपको बताने की कोशिश करूँगा।